Hi friends, welcome back to my kitchen. Friends, आज मैं आपके साथ मटर पनीर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम सभी जानते हैं कि मटर पनीर जो है नॉर्थ इंडिया की बहुत ही फ़ेमस रेसिपी है। अब ये नॉर्थ इंडिया में ही नहीं, पूरे इंडिया में फ़ेमस हो गई है। तो आइए हम इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए 300 ग्राम पनीर, तीन मीडियम साइज़ के प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ़ टी स्पून शुगर, दो चिली, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, तीन टमाटर, तेल, सॉल्ट, हाफ़ टी स्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है, वन टीस्पून गरम मसाला है, हाफ़ टी स्पून टर्मरिक और चिली पाउडर, कोरिएंडर लीव्स, ये मैंने हाफ़ टी स्पून कसूरी मेथी पाउडर लिया है जिसको मैंने गरम करके हल्का सा फाइन पाउडर बना लिया है। ये चार से पाँच इलायची के दाने और इसमें क्यूमिन सीड्स भी है और मटर। चलिए पनीर, मटर पनीर बनाना शुरू करते हैं। पहले मैं इसमें ऑयल डालूँगी। मैंने चार बड़े चम्मच ऑयल ले लिया है। इसको गर्म होने दूँगी अच्छे से। जब इसमें से धुआँ निकलने लगे तब मैं ये जो इलायची और जीरा है मैं इसमें डालूँगी। मैं और कोई भी गरम मसाला नहीं डाल रही, सिर्फ़ इलायची और जीरा डाल रही हूँ। आप चाहे तो और कुछ भी ऐड कर सकते हैं। देखिए तेल गरम हो गया है, अब मैं ये डाल रही हूँ। जीरा क्रैकल होने लगा है। ये मैंने अनियन गार्लिक चिली का पेस्ट बना लिया है, इसमें डालूँगी मैं। अब मैं इसको अच्छे से भुनूँगी। ये जो मैंने शुगर रखा हुआ है, ये भी इसमें ऐड कर दूँगी। इससे थोड़ा कैरामलाइज होगा अनियन हमारा जल्दी। कलर अच्छा आता है शुगर डालने से। अनियन देखिए हमारा भुन रहा है, इसको अच्छे से हम भुनेंगे। उसके बाद इसमें हम मसाले और टमाटो प्योरी ऐड करेंगे। देखिए अनियन भुन चुका है। अब मैं इसके अंदर मटर डालूँगी और जितने भी हमारे स्पाइसेस हैं वो ऐड करूँगी। धनिया और गरम मसाला पाउडर, टर्मरिक और चिली पाउडर, सॉल्ट आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और इसको अच्छे से भुनेंगे।
ये जो टमाटर मैंने रखे थे उनको पीस लिया है, अब मैं ये ऐड करूँगी। हमारे मसाले भून चुके हैं और अब इस पेस्ट को अच्छे से भूनूँगी। देखिए मसाला रेडी हो गया है, अब मैं इसमें पानी डालूँगी। ग्रेवी आप अपने हिसाब से थिक रख सकते हैं। मैंने इसमें एक बाउल पानी डाला है। अब मैं इसमें पनीर को मैंने क्यूब में कट कर लिया है, वो डालूँगी। इसके इसके साथ ही मैंने जो ये कसूरी मेथी का पाउडर बना के रखा है, वो डालूँगी। अब ढक के इसको थोड़ी देर पकने दूँगी। देखिए सब्ज़ी रेडी है, अब इसमें मैं कोरिएंडर लीव्स ऐड करूँगी और मिला के इसको मैं सर्विंग बाउल में अब निकाल लूँगी। मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया, ना काजू ऐड किया है, ना क्रीम ऐड किया है, एकदम सिंपल तरीके से जैसे हमारे घर पे बनता है, वैसे बनाया है। आप इस रेसिपी को प्लीज़ ट्राई कीजिए और आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में लिखना ना भूलिए। फ्रेंड्स, मटर पनीर बिल्कुल रेडी है, होम स्टाइल मटर पनीर बनके एकदम तैयार है। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much.